हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे यदि हमने hostinger file manager पर कोडिंग वेबसाइट अपलोड की हुई है तो उस वेबसाइट में जो directory क्रिएट होती है उस directory को हम कैसे protect करें, मतलब उस directory पर password कैसे लगाएं। यदि कोई अनदर यूज़र उस directory को ओपन करे तो वो बिना password के ओपन ना कर पाए। जैसे ये सब एडमिन एसेट ये directory हैं और बाकी सब कैंसिल ऑर्डर ये सब पीएचपी दिखा रहा है यहाँ। तो इसमें हम directory को protect कर सकते हैं ताकि कोई यूज़र इसे ओपन ना कर पाए बिना password और username के। तो उसके लिए हम hostinger पैनल पर आएंगे, उसके बाद मैनेज पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये dashboard ओपन हो चुका है। अब हम इसे नीचे स्क्रॉल करेंगे और अदर सेक्शन में password एंड protect फाइल इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ directory सेलेक्ट करेंगे, किस directory को हमें protect करना है। मान लिया हमें एस सेट को protect करना है तो एस सेट इसमें नीचे लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये डिटेक्ट कर रहा है इसे। उसके बाद हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सी एस एस इमेजेस इसमें ऑल भी directory बनी हुई है। तो हम टोटल में एस सेट directory को protect करेंगे। यहाँ username एंटर करेंगे, कोई भी username बना सकते हैं हम, उसमें न्यूमेरिक अंक ज़रूर होने चाहिए। उसके अलावा हम इसमें password क्रिएट करेंगे और protect पर क्लिक करेंगे और ये directory protect क्रिएटेड सक्सेसफुली, ये directory सक्सेसफुली protect हो चुकी है। तो इस प्रकार हम किसी भी directory को protect कर सकते हैं।